हेलो गाइज, वेलकम बैक टू जे के फ्रंटीर अकैडमी, आइम शुवर महाजन और आइम यूर फिकल्टी फॉर जनल स्टुडीज दोस्तों आज कर जो टॉपिक है हमारा इंडियन पॉलिटी का एम लक्ष्मी कान से हमें आप के लिए टॉपिक लाया है जिसको क्या कहा जाता है इमर्जंसी प्रोविजन जी हाँ इनी को क्या कहा जाता है emergency situations in India और अब बात कते हैं हमारे Indian constitution में emergency provisions कौन से part में आते हैं देख कम सिंदा part 18 of the Indian constitution और articles को गोज़े है 352 से लेकर 360 हमें इतना पता है कि ये तीन articles है पर इनका nature कैसा है और जब ही हमारे देश के उपर applicable होते है तो वो कैसे क्या क्या हमारे देश का structure चेंज हो जाता है को सा federal structure रहता है को सा unitary structure रहता है आज हम उसी के बारे में करेंगे ये video थोड़ी लंबी होने वाली है क्योंकि हम हर article को जो है detail wise study करेंगे और आपके लिए UPSC या हमारे PSC का जो भी exam होता है उसके point of view से आपके लिए बड़ा जरूरी होने वाला है चलिए एक चीज़ या दखना है जब बात चलती है हमारे देश में क्या कहते हैं उसके लिए emergency provision के लिए तब हमारे देश में जो central government होती है ना वो पूरी तरह से हमारे देश की सारी abnormal conditions को क्या करती है effectively tackle करती है ठीक है चलिए बागे जब emergency होती है तो central government हमारे देश में सबसे ज़्यादा powerful हो जाती है और state जो होती है जितनी भी होती है वो total control में आ जाती है center के तो central government का अपर है जो हो जाता है हमारे देश में जब emergency लगती है और हमारे देश का जो federal structure है ये पूरी तरह से खतम हो जाता है और हमारा देश एक unitary system में आ जाता है एक चीज़ या दखना हमारा देश का जो article number one है इंडियन constitution का article number one इंडियन constitution का कहता है इंडिया that is इंडिया is also the blend of kazi federal structure इंडिया क्या है इंडिया federation भी है union भी है पर according to constitution हमारा देश के आता है हमेशा unitary nation आता है अब बात कते हैं आज के दिन जैसे आज के डेट जिस दिन आप ये वीडियो देख रहे है उस दिन हमारे देश का nature कैसा है अब आपसे अगर यह पूछा जाता है कि देश का यूनिटेरी स्ट्रक्चर कब शुरू होता है जब हमारे देश में एमरजनसी लगती है ठीक है यह चीज आगी आपको समझ तो चलते हैं आगे अब चलते है चलिए अब हमारे देश में बात कते हैं कितनी तरह की एमरजनसी साती है सबसे पहले हमारी एमर्जंसी आती है आर्टिकल लंबर 352 जिसको क्या कहा जाता है नेशनल एमर्जंसी यह हमारा इस एमर्जंसी का क्या नाम आता है एमर्जंसी डू टू वार एक्स्टरनल एग्रेशन और आम्ड रेबिलियन इसका मतलब आर्टिकल लंबर 352 हमें त और आम्ड रेबिलियन इस आम्ड रेबिलियन को पहले क्या कहा जाता था इंटर्नल इंटर्नल रेबिलियन भी कहा जाता था पर हमने इसका नाम चेंज करके बात में क्या कर दिया आम्ड रेबिलियन मलकी जब हमाने देश के अंदरूनी हालात जब खराब हो जाते हैं उसको क National Emergency है वो हमारे देश में कौन से आर्टिकल में आती है Article No. 352 of the Indian Constitution ये हमारी पहली टाइब की Emergency आती है चलिए अब दूसरी टाइब की Emergency के ओपर चलती है जो हमारी दूसरी Emergency आती है इस Constitution के हिसाफ से वो हमारी कौन से आती है Article No. 356 में जिसको क्या कहा जाता है Emergency Due to the Failure of the Constitutional Machinery in the States या Article No. 356 इसको क्या कहा जाता है President Rule एक चीज़ या तक ना जो National Emergency होती है जो National Emergency है ये हमारे पूरे देश के लिए ठीक है ये हमारे पूरे के पूरे इंडिया के लिए है पर हमारा जो President Rule होता है ठीक है President Rule की अगर बात कीज़ए जो हमारा Article No. 356 में आता है ये हमारी किसी Specific या Particular State के लिए होता है ठीक है इसको क्या कहा जाता है President Rule हो रही है हमेशा इसको कहां पे लगाया जाता है States में लगाया जाता है तब इसको क्या कहा जाता है State Emergency या Constitutional Emergency चलिए वागे चलते है थर्ड हमारा कुन सा आता है एक चीज़ या तक ना जो हमारे देश में National Emergency है National Emergency हमारे देश में तीन बार लगाई गई है ठीक है जो हमारे देश में National Emergency है वो तीन बारी लगाई गई है और जो हमारी अगर बात की जाए President Rule जो है हर State में कभी ना कभी हमारी कोई ऐसी State नहीं होगी मेरे ख्याल से जहां पर कभी President Rule नहीं लगा होगा अब बात कते हैं ये वाली Emergency ये वाली Emergency हमारे देश में कभी भी नहीं लगी है जिसको क्या कहा जाता है Financial Emergency ये Article 360 में कवर होती है और इसका पूरा नाम क्याता है Financial Emergency Due to a Threat to the Financial Stability or the Credit of India जब हमारे देश में Financial Crisis आते हैं जब हमारे देश का Cash Reserve पूरी तरह से खतम हो जाता है Consolidate या Conigency Fund से तब हमारे देश में Parliament of India पूरी तरह से Authorized है क्या करने के लिए हमारे देश का जो surplus पैसा उसको Utilize करने के लिए और एक चीज़ याद अखना है ये तीनो टाइपस of Emergency किसके द्वारा हमारे देश में लगाई जाती है वो आते हैं हमारे President of India ठीक है Only President is authorized Only President is authorized to issue emergency हमारे देश में Emergency लगाने के लिए कौन authorized है खाली President of India ठीक है चले हम आगे अब चलिए अब इसको Emergency को Separate basis पे करेंगे सबसे पहले कौन सी आती है हमारी National Emergency आती है और उसी के बारे में हम पढ़ते है National Emergency जैसे Article No.352 है President ही खाली हमारे देश में National Emergency लगा सकते है जब हमारे देश की Security जो है क्या हो जाती है पूरी तरह से Threatened हो जाती है या तो War की वज़ा से या External Regression की वज़ा से या Armed Rebellion की वज़ा से जिसको पहले क्या कहा जाता है Internal Rebellion भी कहा जाता है ठीक है एक चीज या दखना President जो है खाली हमारे देश में Emergency, National Emergency तभी नहीं लगाएंगे जब War हो चुकी है जब हमारे देश में होने वाली है ठीक है जब पहले ही होने वाली है या हमें पूरी तरह से खतर है किसी चीज से तब हमारे देश में तब भी Emergency President के द्वारा लगाई जा सकती है और एक चीज या दखना जब हमारे देश में National Emergency होती है न तब President of India किसी भी तरह के Different Proclamations Proclamations का मतलब हुआ किसी भी तरह का Rule जो है हमारे देश में निकाल सकती है जब War होगा या किसी तरह का Country का हमारे ओपर Attack होगा ठीक है अब बात करते हैं ये Proclamation या ये वाली जो Order है कि President के पास Power है कि वो उस समय कोई भी तरह का Order हमारे देश में निकाल सकती है ये हमने कब लगाया था ये हमने Constitution में कब Act गिया था 38th Amendment Act of 1975 ठीक है चले है अब आगे चलते हैं अब जो है हमारा आगे क्या कहता है Article 352 जब National Emergency हमारे देश में लगी होती है War ये एक्सटर्नल एग्रेशन की वैसे इसको External Emergency कहा जाता है और जब हमारे देश में Armed Rebellion होता है तो इसको क्या कहा जाता है Internal Emergency कहा जाता है फिर चलिए आगे दो तरह की Emergency Article 352 कवर करता है सबसे पहले के आता है जब हमारे देश में लड़ाई छिड़ जाती है दूसरी कंट्री के साथ तो वो External Emergency आगी और जब हमारे देश के अंदर हमारे हालात बिगड जाते हैं जैसे दंगे फसाद हो जाते हैं तब उसको क्या कहा जाता है Internal Emergency कहा जाता है चलिए बात करते हैं एक जो National Emergency है ना जब शुरू में कानूर हमारे बनाया गया था या जब शुरू में Constitution मना था तब जो National Emergency होती थी वो हमारे पूरे देश में लगती थी चाहें कोई State क्यों ना वहां पे involved हो ठीक है पर एक चीज़ याद अखना फिर हमने 42nd Constitutional Amendment किया 1976 में जिसमें हमने किया कि President जो है National Emergency किसी specific part पे भी इसको क्या कर सकते हैं लिमिट कर सकते हैं जैसे अगर आपको पता होगा पंजाब में जो है हमारे यहाँ पर National Emergency लगी थी 1975 में यह President of India के पास 42nd Constitutional Amendment 1976 के बाद पावर आ गया है कि वो किसी भी स्टेट में National Emergency को क्या कर सकते हैं रिस्टिक कर सकते हैं जैसे कोई स्टेट है वहाँ पर बड़े जादा दंगे चल रहे हैं तो पूरे देश को बिना डिस्टरप किये हुए हम वहाँ पर क्या कर सकते हैं National Emergency लगा सकते हैं और आपको पता ही है जब हमारे देश में National Emergency लगती है तो क्या हो जाते हैं हमारे Fundamental Rights ठीक है Fundamental Rights क्या हो जाते हैं हमसे पूरी तरह से छीन लिये जाते हैं चलिए भागे चलते हैं एक चीज़ या दखना Constitution ने Internal Disturbance को जो है Third Ground कहा था National Emergency की Proclamation के लिए तो फिर उसके बाद 44th Amendment 1978 में किया गया जिसमें Armed Rebellion जो है Internal Disturbance की जगा हमने आड़ कर लिया अन्याओं को बताया था Armed Rebellion हमने पहले नहीं रखा था पहले उसको Internal Disturbance कहा जाता था बात करते हैं वो कब डाला गया था 44th Constitutional Amendment of 1978 अब एक चीज़ या दखना आगे इसके बारे में बात करते हैं ये सबसे जरूरी चीज़ आती है और इसके बारे में आपने याद रखना है जो President जो है National Emergency कैसे लगा सकते हैं जब उनको written recommendation मिलेगी cabinet के द्वारा जो हमारी union cabinet होती है जैसे जिसमें क्या होंगे home minister होंगे finance minister होंगे हमारे defense minister होंगे हमारे foreign minister होंगे ये कुछ जो prime ministers होती है जो हमारे देश में cabinet मनाती है खाली उनके written recommendation के उपर ही President of India क्या कर सकते हैं पर एक चीज़ या दखना 1975 में जो हमारी prime minister इंदीरा गांदी थे उन्होंने अपनी ही मर्जी से क्या कर दी थी national emergency पूरे देश में लगा दी थी और उन्होंने अपनी cabinet से किसी तरह का कोई तरह का उन्होंने जो है decision नहीं मांगा था तो फिर उसके बाद हमने क्या किया 1978 में 44th constitution amendment के द्वारा ही हमने क्या किया ये amendment किया और बोला कि अपसे क्या होगा जो cabinet है उसके written order के उपर ही ये हो सकता है चलिए अब आगे एक और चीज़ या तक ना जो 38th constitution amendment हुई थी थी ना 1975 में उसने एक order लाया था कि जो national emergency है वो अपसे क्या होगी immune होगी judicial review को इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी आप हमारे देश में emergency लगाते हो तो आप उद्ध सुप्रीम कोट में जा के क्या कर सकते है उसको challenge कर सकते हो पर हमने इसको 44th constitution amendment में 1978 में क्या कर दिया डिलीट कर दिया ठीक है पहले 38th constitution amendment में बोला गया कि अपसे क्या होगा जब भी emergency लगाई जाएगी हम उसको challenge करेंगे सुप्रीम कोट में पर 44th constitution amendment ने क्या किया इसको पूरी तरह से डिलीट कर दिया बोला कि नहीं इसके लिए कोई भी judicial review की जरूरत नहीं है ठीक है चलिए बात कते हैं जब हमारे देश में emergency लगती है वो तो हमें पता है कि वो खली प्रेजिडेंट ही authorized लगाने के लिए अब यहाँ पर parliament का क्या रोल होता है या parliament का क्या contribution है emergency के time period पे एक चीज़ याद अखना हमारा Indian constitution कहता है कि जो emergency लगी है ना उसको parliament ने approve करना ही करना दोनों houses जो है parliament के उन्होंने एक महीने के अंदर pass करना ही करना ये चीज़ याद अखना president लगाते हैं पर उसकी जिम्मेदारी किसने लेनी है parliament ने लेनी है और उन्होंने parliament ने कितनी देर के अंदर उसकी जिम्मेदारी लेनी है वो आता है एक मंद ठीक है एक चीज़ याद अखना जो original जब हमारा 26 जनवीर 1950 को constitution लाग हुआ था तब वहाँ पर लिखा हुआ था कि जो हमारा proclamation of emergency का वो दो मन्त के अंदर पास होना चाहिए पर इसको हमने 44th constitutional amendment 1978 में क्या कर दिया reduce करके एक महीना कर दिया अब आगे एक और चीज़ याद रखना जब proclamation of national emergency हुई है वो लोगसभा उस समय dissolve है ठीक है या लोगसभा dissolve होने में अभी एक महीना रह गया हुआ है और उन्होंने किसी तरह का proclamation को approve नहीं किया तो फिर उस समय याद रखना proclamation जो हमारा presidential order है national emergency का वो रहता है अब कब तक रहता है जब तक नहीं लोगसभा नहीं बन जाती है और उसकी पहली पहले ही यहाँ उसके 25-25 दो दिन 20 दिन के पहले उन्हों रिटायर होना और वो उसको पास नहीं करते हैं तो वो बात कते हैं लोगसभा ने को पास करना है जब नहीं लोगसभा ने 30 दिन के अंदर पास करना है अब बात कते हैं फिर पार्लिमेंट ने इसको पास कैसे किया क्या बदल लोकसभा एक साल यहां दो साल यहां तीन साल के बाद बने एक चीज याद अकना तब हमारे यहां पर हमारे इंडियन कॉंसिटूशन कहता है जब लोकसभा नहीं नहीं होती है एक चीज याद अकना है हर चे महिने के बाद पार्लिमेंट का approval चाहिए हर 6-6 महीने के बाद आप समझ लो कि इसको parliament से recharge करवाना पड़ेगा और इसको indefinite period के लिए मतलब 10, 15, 20, 25 जितनी देर चाहे मर्जी हमारे देश में emergency लगाई चाह सकती है पर शर्त ये है कि हर एक 6 महीने के बाद parliament को क्या करना पड़ेगा इसको है कितनी voting होनी चाहिए हमारे देश में parliament के दोरा कितनी voting होनी चाहिए हमारे क्या कहते है emergency को approve करने के लिए जब president ने emergency लगा दी अब वो parliament के पास गया उसको sign करने के लिए parliament की बात करते है कितनी देर में कितनी percent voting जो होती है उसको कहा जाता है special majority इसको क्या कहते है जो total membership होती है जैसे लोग सभा है ठीक है लोग सभा में अभी अगर आपको बताओगा 543 मेंबर्स है और राज्यसभा में कितने होते है राज्यसभा में होते है 245 ठीक है 245 इन दोनों का 2 by 3 2 by 3 आप निकाल दो इतनी majority वहाँ पर आनी चाहिए जब तक इतने ये लोग पास नहीं करते हैं 2 by 3 रेशो अगर 2 by 3 को देखा जाए ये मेरे खिया से 66.6% होता है जब तक 66% परलिमेंट के लोग इसको एपरूब नहीं करते हैं तब तक ये चीज़ एपरूब नहीं हो सकती है पर originally अगर बात कीजए औरीजिनल जब constitution था औरीजिनल constitution कहता था इसको simple majority से आपने पास करना है वो क्या होता है more than 50% पर हमने 44.4 constitutional amendment में इसको क्या कर दिया हमने special majority से क्या कर दिया इसका clause लिया है ठीक है चलिए अब बात करते हैं कि पारलिमेंट ने जो हमारे देश में emergency लगाई है इसको revoke कैसे किया जा सकता है हमेशा याद एक्टरा जो emergency है ये कभी भी president के दौरा जो है revoke की जा सकती है इस सबसे जरूरी चीज आती है जब हमारे देश में article number 352 लगता है तो उसका सबसे पहले किसके ओपर effect होता है article number 300 19 एक चीज याद अखना जब हमारे देश में article 352 लगता है तब हमारे सारे fundamental rights क्या होते हैं suspend होते हैं ठीक है क्या होता है fundamental rights जो हैं वो हमारे क्या हो जाते हैं suspend हो जाते हैं पर आपको अगर पता होगा कौन-कौन से article कर नहीं suspend होते हैं वो होते हैं आर्टिकल लंबर 20 & 21 ठीक है अब यहां से हमारा जरूरी कोशन आता है आर्टिकल लंबर 358 & 359 की यह चीज क्या है एक चीज यहाद देखना हमारे fundamental rights का सबसे जरूरी fundamental right आता है आर्टिकल लंबर 19 जिसको क्या कहा जाता है freedom यह वही आर्टिकल है जो हमारे क्या करता है हमें 6 तरह की freedom देता है है ना तो यह सबसे जरूरी है देखो हमारे देश में हमारे पास under article 19 पावर है कि हम किसी भी तरह का क्या कर सकते हैं किसी भी तरह की क्या कर सकते हैं बयान बाजी कर सकते हैं या कुछ भी कर सकते हैं पर अब बात कते हैं कि अगर article number 90 इतना ज़्यादा strong है तो क्या खली उसको article number 352 ही खतम कर सकता है जी नहीं जब हमारे देश में article number 352 लगता है तो उसके साथ automatically 358 और 359 लगते ही लगते हैं ठीक है जो 358 आर्टिकल है वो डील करता है fundamental rights के जो हमारा article number 19 आता है ना आर्टिकल 19 को जो fundamental right है अलग से खतम करने के लिए हमने कौन सा आर्टिकल लगाया 358 चलिए बात कते हैं 359 फिर कौन सा हुआ 359 में दो चीज़ें आती है एक आता है courts वाला मसला हमें पता ना जब हमारा fundamental right हम से चीना जाता है हमें court जाना है या हमारे जो बाकी fundamental rights है यह तो आर्टिकल है यह सब कौन suspend करेंगे यह 359 आर्टिकल करेंगा आगी समझ इसकी 358 आर्टिकल हो गया हमारा खाली 19 के लिए और उसके अलावा 20 और 21 को 19,20 और 21 को छोड़के हमारे जितने बाकी fundamental rights बचे उनको suspend कौन करता है आर्टिकल नंबर 358 आव दा इंडियन constitution चलिए बाके चलते हैं अब बात कते हैं जो 19 आर्टिकल है यह कैसे suspend होता है जैसे ही 358 आर्टिकल लगता है तो हमारा आर्टिकल नंबर 19 सस्पेंड हो जाता है उसके लिए किसी तरह का special order या separate order लाने की आपको जरूरत नहीं है यह चीज़ याद रखना ठीक है और एक और चीज़ याद रखना जो 44th constitutional amendment ना 1978 की यह और चीज़ कहती है कि जो आर्टिकल लंबर 358 है वो दो तरह का होता है जो आर्टिकल लंबर 19 है वो खाली दो तरह की national emergency में खतम हो सकता है यहां तो war के उपर यहां external aggression के उपर एक चीज़ याद रखना इसका मतलब जो हमारा internal rebellion है जो हमारा internal rebellion है इस time period पे हमारे देश में article number 19 suspend नहीं होता है ठीक है बस यह छोटी सी चीज़ है इसको आपने याद अखना है 358 जो है खाली तब ही लगेगा जब हमारे देश में war यह external aggression का case होगा जब हमारे देश में internal rebellion होगा तब article number 19 suspend नहीं होता है चरीए अब दूसरा article कर order करता है कि आप क्या कीजिए उन चीजों को suspend कर दीजिए जो हमारा राइट आता है किसका courts में जाने का fundamental rights को enforce करने के लिए मतलब की 3 हमारा article number 32 है यह हमारा जो है एक तरह का suspend हो जाता है ठीक है इसका मतलब fundamental rights तो suspend होते ही होते हैं और उनके सासा जो उसकी enforcement है वो भी पूरी तरह से suspend हो जाती है और हमारा जो right to constitutional remedy है जो article number 32 है यह भी हमारा पूरी तरह से क्या हो जाता है suspend हो जाता है ठीक है चलिए अगर आपको यह नहीं पता चला है या समझ नहीं आई यह 358 और 359 article है क्या है तो अभी यहां से हम इसकी distinction देख लेते हैं कि क्या difference है 358 और 359 के उन fundamental rights के उपर लगता है जिनकी enforcement जो है presidential order के द्वारा क्या की गई है suspend की गई है मतलब कि जब हमारा 19 suspend होगा हम protest करेंगे ना कि हमारा सबसे बड़ा article आपने suspend कर दिया अब उसके लिए आपने प्रोटेस्ट करना है तो उसके लिए court में जाना है तो वो आपका किसकी द्वार प्रेजिडेंट को प्रेजिडेंट को पावर देता है कि जो enforcement है fundamental rights की आप उनको क्या कर दीजिए suspend कर दीजिए मतलब प्रेजिडेंट की चॉइस है कि वो 359 आर्टिकल लगाते है या नहीं लगाते है पर 358 आर्टिकल उनको automatically क्या करना पड़ेगा हमारे उपर लगाना क्या कहते हैं armed rebellion है तब 358 आर्टिकल नहीं लगता पर 359 जो है वो कैसे लगता है जब external emergency और internal emergency जब दोनों होती है ना तब हमारे देश में लग जाती है जो 358 है fundamental rights खाली article number 19 जो right to freedom है उसको खाली suspend करता है emergency का time period पर जबकि 359 जो है enforcement है fundamental rights की वो पूरी तहां से suspend कर देता है ठीक है article number 358 जो है सारी country के ओपर extend होता है जबकि 359 जो है किसी country या उसके part के ओपर extend होता है ठीक है यहीं से हमारा article 352 end होता है खतम होता है अब हम कहां पर जाएंगे article number 356 के ओपर ठीक है और चलिए आगे चलते हैं फिर आगे बताता हूँ आपको जो हमारा 356 और 360 article है वो भी बहुत बढ़े है तो मैंने सोचा कि आपको जो है अलग-अलग करवाया जाए पहले अब 352 article में एक बहुत ज़रूरी चीज़ आती है कि हमारे देश में article number 352 या national emergency कब-कब लगा है ठीक ह चलिए बात कते हैं यह हमारे देश में कब-कब emergency लगी है सबसे पहले लगी है 1962 में 1971 में और 1975 में सबसे पहली हमारे देश में national emergency लगी थी जब अक्तूबर 1962 में कब जब हमारे साथ इंडो-सीनो वार ही थी क्यों क्योंकि उस समय North East Frontier Agency जिसको अरुनाचर परदेश कहा जाता उसको लेने के लिए चाइना ने हमारे उपा जो है अटैक किया था और यह जनवरी 1968 तक हमारे देश में लगी रही थी इसका मतलब 1962 में जब वो लगी थी हर छे महीने के बाद पारलिमेंट का उनको जो है अप्रूवल मिल जाता था तब ही वो जो है इतने साल हमारे देश म लगाने के लिए ठीक है देखो ना हमें पता है 1965 जो हमने 1965 और 1971 में दो बरी पाकिसान के साल लड़ाई लड़ी है 1962 में पहले ही हमारे देश में अमेजनसी लगी थी जिसका फाइदा मेर को लगता है कि पाकिसान ने तब उठाया था और हमारे देश के उपर अटक किया था और उस टाहें पर हमने कोई separate emergency नहीं लगाई थी, क्योंकि वो तब भी हमारे देश में applicable थी, जो दूसरी proclamation नेशनल emergency की वो लगी थी December 1971 में, जब फिर से पाकिसान ने क्या किया, हमारे उपर attack किया, ठीक है, और जब ये emergency हमारे देश में operational थी, तो उसके बाद third proclamation जो है, emergency की वो कब बनी, June 1975 में, और second और third proclamation जो है, हमने कब वापिस दी थी, March 1977 में, जो पहली दूप proclamation है, 1962 और 1971 जो है, वो external aggression की वज़ास हुई थी, जब कि third proclamation जो है, वो internal disturbance की वज़ास हुई थी, चलिए ब आगे, आपको पता ही है, जब हमारे देश में national emergency लगी थी, 1975 के time period पर, तब हमारे देश में बड़ी ज़ादा criticism हुई थी, और बड़ी ज़ादा controversies हुई थी, तो उसके लिए क्या हुआ था, हमारे देश में लोकसभा में, जब क्या कहता है, elections हुए लोकसभा के, क्या किया था, उस committee ने शा कमिशन को appoint किया था, कि circumstances जिसकी वायसे national emergency लगी, 1975 में, तो उस commission ने क्या किया था, ये बोला कि जो declaration उससे में emergency क्यों थी, वो justified नहीं थी, फिर जिसकी वायसे 44th constitutional amendment करनी पड़ी, 1978 में, जिसमें हमने क्या किया, बड़े जादा safeguards लाए हमारे देश में emergency को लगाने से बचने के लिए, देखो emergency कहना बड़ा आसान है, मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, तो बड़ा असानी से पढ़ा रहा हूँ, या आप पढ़ रहे होगे, या उसके बारे में सुन रहे होगे, बड़ी असानी से सुन रहे होँगे, पर जब emergency लगती है, जिन्होंने इसको face किया हुआ है, उनको पता होता है, कि emergency होती है, तब ही उन्होंने क्या किया था, 44th Constitutional Amendment 1978 किया था, तो दोस्तों, यहाँ से आपका article number 352 कतम होता है, next video में हम क्या करेंगे, next video में हम article number 356 करेंगे, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आएगे, तो वीडियो को like जरूर कीजिएगा, comment section में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो से benefit मिला या नहीं मिला, या हम next video आपके लिए कौन सी लाएं, अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं कियो, तो subscribe जरूर कर लीजिए, और हमारे चैनल को share अपने दोस्तों के साथ जरूर कीजिएगा, कि ताकि हर किसी का benefit जो हो सके, तो चलिए दोस्तों, next video में आपके साथ मिलते हैं, thanks a lot guys, God bless you.